CISF head constable ministerial 2019 exam date. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। जी हां दोस्तों, अगर आपने भी CISF यानी केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2019 का फिजिकल पास कर रखा है और लगभग दोस्तों दो साल से इसी इंतजार में बैठे हैं कि कब तक इसकी एग्जाम डेट जारी की जाएगी, साथ ही कब तक इसकी एग्जाम है वो कंडक्ट CISF करवाने वाला है। साथ दोस्तों लगातार ये भी चीज़ें सुनने को मिल रही है कि ये वैकेंसी आपकी कैंसिल होने वाली है और ये भी सुनने को मिल रहा है कि आपकी वैकेंसी बढ़ भी सकती है, क्योंकि दोस्तों हाल फिलहाल में जो भी नई वैकेंसी CISF में आई है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आई है, यानी प्राइवेट बेसिस पर आई है। उनको कुछ कॉन्ट्रैक्ट पर आपकी भर्ती किया जाएगा एक साल या दो साल तक। तो दोस्तों क्या ये भर्ती रद्द होने वाली है? तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि आपका एग्जाम होगा तो कब तक एग्जाम CISF इसका कंडक्ट करवाने वाला है, साथ ही कब तक इसके एडमिट कार्ड जारी होंगे, साथ ही पूरी जानकारी, कंप्लीट जानकारी दोस्तों इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल के साथ बताने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिए, साथ ही वीडियो को लाइक जरूर कर दें, अपने साथी दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को जरूर जरूर शेयर करें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि लगातार दोस्तों हर नए नोटिस, नए रिक्रूटमेंट संबंधी जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुँचाते हैं। और दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उसमें करंट अफेयर की भूमिका अहम रहती है। तो हम आपके लिए जनवरी 2020 से लेकर अब तक के टॉप 500 प्लस प्रश्नों का संग्रह लेकर आ चुके हैं, जो आपके लिए railway group D, SSC GD सही दोस्तों सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण रहने वाला है। दोस्तों ये पुस्तक की मार्केट वैल्यू लगभग सौ रुपये है, परंतु ये पुस्तक हम आप तक सिर्फ और सिर्फ बीस रुपये में ही पहुंचा रहे हैं। साथ ही इसमें सभी जो टॉपिक, मेन टॉपिक है वो कवर किए गए हैं और दोस्तों बहुत ही शानदार इसमें क्वेश्चन है वो इंक्लूड किए गए हैं जो लगातार हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इस पुस्तक को, इस पीडीएफ को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स साथ ही पहले कमेंट में इस पुस्तक का आपको लिंक मिलने वाला है, वहां से जाके दोस्तों इस पुस्तक को आप खरीद सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आपका एग्जाम है वो कब तक कंडक्ट करवा सकता है या आपकी वैकेंसी क्या कैंसिल होने वाली है। तो दोस्तों हम आपको पूरी जानकारी, कंप्लीट जानकारी दे देते हैं, आप ध्यान से सुनिएगा। जी हाँ दोस्तों, हाल फिलहाल में लगभग 2000 पोस्ट की कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आपकी वैकेंसी आई है। उसको लेकर लगातार ये कयास लगाए जा रहे हैं कि अब कोई भी वैकेंसी CISF में है वो गवर्नमेंट बेसिस पर नहीं होने वाली है, सारी जो भर्ती होगी वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ही होगी। साथ ही जो बाकी की वैकेंसी है उसको भी कैंसिल कर दिया जाएगा। साथ दोस्तों हाल फिलहाल में आप खुद देख रहे होंगे कि एसएससी जीडी 2018 में भी आपकी बहुत कम वैकेंसी वो देखने को मिली थी। साथ ही सब इंस्पेक्टर 2018 जो सीपीओ के द्वारा होता है उसमें भी कोई भी वैकेंसी है वो CISF की नहीं आई थी। तो इसको लेकर लगातार डर का माहौल है कि आपकी CISF में कोई भी नई भर्ती आयोजित नहीं की जाएगी। परंतु दोस्तों हम आपको बता दें कि हाल फिलहाल में 2000 वैकेंसी जो आई है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर, वो एक्स सर्विसमैन के लिए है। यानी दोस्तों जो नॉर्मल पर्सन है उनके लिए वैकेंसी नहीं है, उनको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आपके भर्ती किया जाएगा। अगर उनका काम अच्छा रहता है तो उनको आगे फर्दर रखा जाएगा, अदरवाइज उनको नहीं रखा जाएगा। तो ये वैकेंसी आपकी नॉर्मल वैकेंसी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक्स सर्विसमैन के लिए दोस्तों ये वैकेंसी आई है। और और दोस्तों बात रही आपकी CISF जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो पोस्ट है वो क्या कैंसिल होने वाली है, तो दोस्तों बिल्कुल भी ऐसे चांसेस नहीं है कि आपकी ये पोस्ट कैंसिल होगी। आपका एग्जाम है वो जल्द से जल्द होने वाला है। अब दोस्तों हम बात करें कि आपका एग्जाम कब तक होगा, तो दोस्तों 21 मार्च से आपका ट्रेड्समैन का एग्जाम है वो CISF का शुरू होने वाला है। लंबे समय के बाद कोई एग्जाम है पहली बार CISF है वो ले रहा है। तो यहाँ जैसे एग्जाम खत्म होगा उसके बाद में पंद्रह अप्रैल के बाद में दोस्तों आपका एग्जाम है वो कंडक्ट है वो CISF करवाने वाला है। जी हाँ दोस्तों, 15 अप्रैल के ही बाद आपका CISF एग्जाम है वो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का करवाने वाला है। कई अभ्यर्थी इसको भूल भी चुके हैं कि हमने CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का या फिजिकली क्वालिफाई कर रखा है या नहीं कर रखा है, तो आपको अभी तैयारी को और तेज कर देना चाहिए। आपका कंफर्म 15 से 30 आपको अप्रैल के बीच में इसका नोटिस मिल जाएगा। साथ ही चांसेस ये भी हैं कि आपको अप्रैल के फर्स्ट वीक में ये नोटिस मिल जाएगा कि आपका एग्ज़ाम है वो किस दिन होने वाला है। दोस्तों ये हवा में बात नहीं की जा रही है, आपको कंफर्म इन्फॉर्मेशन हम दे रहे हैं। साथ दोस्तों लगातार कई अभ्यर्थी ये बोल रहे हैं कि लगातार कई यूट्यूबर ये भी बोल रहे हैं कि हमारा वहाँ रिक्रूटमेंट सेल में कोई आदमी है, तो दोस्तों हम आपको कंफर्म इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। वहीं से आपकी रिक्रूटमेंट सेल से ही इन्फॉर्मेशन हमने पता की है कि आपका या तो आपको फर्स्ट वीक अप्रैल में ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपका एग्जाम किस दिन होने वाला है, या दोस्तों 15 से आपको 30 अप्रैल के बीच आपको नोटिस है वो 110% है वो मिल जाएगा कि CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2019 का आपका एग्जाम है वो कब तक होगा। अब दोस्तों वैकेंसी बढ़ने की बात करें तो वैकेंसी बढ़ने के बहुत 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 कम चांसेज हैं, यानी बात करें तो zero point zero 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 one percent chance है कि आपकी वैकेंसी बढ़ेगी। वैकेंसी जितनी है उतनी ही बढ़ती की जाएगी, थोड़ा कंपटीशन कम हो जाएगा क्योंकि कई अभ्यर्थी इसको भूल चुके हैं। तो अगर आपने तैयारी छोड़ दी है तो अपनी तैयारी को फिर से कंटिन्यू कीजिए, अच्छे से तैयारी कीजिए, जल्द से जल्द आपका एग्जाम होने वाला है। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो पसंद आई, पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।